Hello guys, welcome back to the English class. तो आज हम लोग story of English का lecture 8 कवर करने वाले हैं और ये story of English का लास्ट लेक्चर होगा, यानी आज story of English the end हो जाएगी। और 8 लेक्चर में ही मैंने आपको इतना कुछ पढ़ा दिया है कि एग्ज़ाम में कोई ना कोई क्वेश्चन तो आ ही जाएंगे। कोई ना कोई कहने का मतलब ये है कि story of English से, अ, दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। वैसे क्वेश्चन तो वो चार पूछेगा, चार में से आपको दो बनाने होते हैं, तो दो कोई भी आ जाएंगे, है ना। चार देते हैं जिनमें से दो आपको बनाने होते हैं, तो वो दो आ ही जाएंगे जितना मैंने अभी आपको पढ़ाया है, ठीक है। आज जो हम लोग लेक्चर्स कवर करने वाले हैं वो काफ़ी स्पेशल लेक्चर है। इसलिए स्पेशल लेक्चर है क्योंकि इसमें हम लोग कुछ राइटर्स के नाम याद करेंगे, क्योंकि एग्ज़ाम में पूछता है कि write 5 name of English novelist, English dramatist, Indian poet, female poet, ऐसे कुछ करके 5 नाम पूछता है जो 5 नंबर का होता है, है ना, 5 मार्क्स का वो होता है, ठीक है। तो आज हम लोग इस लेक्चर में यही कवर करेंगे और मैं फिर आपको फिर से बता दूं, story of English का ये लास्ट लेक्चर होगा, है ना। तो पहला जो क्वेश्चन आएगा एग्ज़ाम में, मतलब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि पहले यही आ ही जाएगा, मैं ये आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि आज जो हम लोग क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं, जैसे क्वेश्चन है इंडियन English नॉवेलिस्ट, यानी 5 नाम मैंने यहाँ पर मेंशन किया है, सिर्फ 5 नाम, सब में 5-5 नाम मैं आपको बताऊंगा। तो जो पहला 5 नाम हमको जानना है वो है इंडियन English नॉवेलिस्ट, यानी कि भारतीय अंग्रेज़ी के नोवेल लिखने वाले राइटर्स का नाम हमको लिखना है पहले, है ना। मतलब भारत के कौन से ऐसे 5 राइटर्स हैं जो English में नोवेल लिखा करते हैं। ऐसे तो अगर आप गूगल करोगे तो काफ़ी सारे नाम आपके सामने आ जाएंगे, तो अगर आप वहाँ से लिखना चाहते हो तो आप वहाँ से लिख लो, और नहीं तो मैं जो आपको बता रहा हूँ वो लिख लो, क्योंकि अब जो मैं आपको बता रहा हूँ वो उसमें ऑब्जेक्टिव भी है। अगर आप गूगल करके लिखोगे तो ऑब्जेक्टिव नहीं होगा, वो आजकल के नाम बता देंगे, लेकिन मैं जो आपको यहाँ पे बता रहा हूँ ये ऑब्जेक्टिव के पॉइंट ऑफ व्यू से भी है। अगर story of English से कुछ ऑब्जेक्टिव पूछा जाता है तो आप वो बना भी लेंगे, ठीक है। तो भारतीय अंग्रेज़ी के नोवेल राइटर के नाम हमको लिखना है, ठीक है, याद रखिएगा इंडियन, यहाँ पे मैं आपको जो बता रहा हूँ ये इंडियन English नॉवेलिस्ट हैं। तो पहले है बंकिम चंद्र, ठीक है। तो बंकिम चंद्र ने भारत का पहला नोवेल लिखा था जिसका नाम था राजमोहन्स वाइफ। अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि who is the first English novelist of India, है ना, इंडिया के प्रथम अंग्रेज़ी नोवेल लिखने वाले कौन थे? तो आप नाम लेंगे बंकिम चंद्र, है ना। 1864 में ये पब्लिक पब्लिश हुई थी ऑन फ़र्स्ट इंडियन नोवेल। जैसे कि मैंने आपको बताया है यहाँ पे कि बंकिम चंद्र ने राजमोहन्स वाइफ नाम का एक नोवेल लिखा, ये नोवेल है और ये अठारह में पब्लिश हुई, जो कि फ़र्स्ट इंडियन नोवेल है। क्लियर? अब देखो, उसके बाद है मुल्क राज आनंद। मुल्क राज आनंद ने लिखा है अनटचेबल। ये सभी काफ़ी पुराने पुराने नोवेल है जो नॉवेलिस्ट लोग हैं, जो इंडिया में नोवेल को, पोएट, पोएम को, English स्टोरी को इंट्रोड्यूस किया। उसके बाद है आर के नारायण, जो कि द गाइड लिखा है इन्होंने, इस मूवी, इस पे मूवी भी बनी थी। राजा राव, कांथापुरा कांथापुरा और है नयन तारा सहगल, जो कि एक फीमेल राइटर हैं, इन्होंने लिखा है क्या? स्टॉर्म इन चंडीगढ़। ठीक है, तो ये पांच नोबलिस्ट थे जो कि इंडियन है। इन्होंने इंडियन नोवेल में काफ़ी अपना योगदान दिया। इन्होंने नोवेल को इंडिया में काफ़ी फेमस किया, लिखने का प्रचलन स्टार्ट किया और इन्हीं की देन है कि आज भारत में लोग English में नोवेल पढ़ते हैं या फिर लिखते हैं। ठीक है, तो आप लोगों का काम यह है कि इनका जो मैंने यहाँ पे राइटिंग बताया है कि इन्होंने क्या-क्या लिखा है, ये भी आप याद करेंगे। आगे बढ़ते हैं English ड्रामेटिस्ट के बारे में। पांच English ड्रामेटिस्ट के नाम हम लोग याद करेंगे। English dramatist, dramatist, drama मतलब क्या होता है? नाटक। ठीक है, तो नाटककारों का नाम हम लोग लिखेंगे। इनमें सबसे पहले आते हैं विलियम शेक्सपियर, हमारे कोचिंग का नाम भी इन्हीं के नाम पर रखा गया। विलियम शेक्सपियर, इन्होंने क्या-क्या लिखा? हैमलेट, ओथेलो, मैकबेथ, जूलियस, काफ़ी सारा इन्होंने चीज़ लिखा है। उसके बाद आते हैं निकोलस उडाल। निकोलस उडाल जो हैं वो रोइस्टर डोइस्टर, ये फर्स्ट कॉमेडी है। फर्स्ट कॉमेडी कहने का मतलब है कि आज जो हम लोग कॉमेडी मूवी देखते हैं, चुटकुला पढ़ते हैं, जोक्स पढ़ते हैं, तो सबसे पहला कॉमेडी नाटक, जैसे आज मूवी बना कॉमेडी, तो सबसे पहला कॉमेडी नाट-, नाटक किसने लिखा था? निकोलस उडाल ने। उसका नाम था रोइस्टर डोइस्टर, जो कि मैंने यहाँ पे लिखा फर्स्ट कॉमेडी। ठीक है, सेकंड है थॉमस सैकविल और थॉमस नॉर्टन, इन दोनों ने मिलकर एक ड्रामा लिखा जिसका नाम था गॉर्बोडुक। क्या था? गॉर्बोडुक। और ये फर्स्ट ट्रेजेडी है। ट्रेजेडी मतलब दुख, सैड स्टोरी। जैसे सैड स्टोरी बनता है ना मूवी, वैसे इन्होंने सैड स्टोरी ड्रामा लिखा। फर्स्ट ट्रेजेडी इन्होंने लिखा गॉर्डबक। तो अगर एग्जाम में पूछा जाए कि What was the first tragedy in drama, ट्रेज मतलब ड्रामा में पहला ट्रेजेडी क्या लिखा गया था, तो आप नाम लेंगे उसका गॉर्बो, गॉर्बोडक का। और उसके राइटर कौन थे? Thomas Sackville, Thomas Norton. उसके बाद आते हैं लास्ट में जॉन गैल्सवर्दी, इन्होंने लिखा स्ट्राइफ और जस्टिस। दो इनके नाटक काफ़ी फेमस हुए थे, जॉन गॉल्सवर्दी, ठीक है। तो I hope कि आपको ये पांचों नाम और इनके राइटिंग समझ में आ गए होंगे, तो आपको ये लिखना बहुत ही आसान हो जाएगा। शेक्सपियर से तो काफ़ी क्वेश्चन पूछा ही जाता है, एग्जाम में पूछेगा कि who is the writer of Othello, who is the writer of Hamlet, तो आपको ये सभी नाम लेने पड़ेंगे, ठीक है। उसके बाद है English पोएट। English पोएट, अब यहाँ पे मैंने सिर्फ English पोएट का नाम यहाँ पे लिखा है, काफ़ी सारे English पोएट तो हमारे बुक में ही है, आप बुक में से ही लिख सकते हैं English पोएट। आप वहाँ से इंडियन भी लिख सकते हैं और, अ, फॉरेनर भी लिख सकते हैं जो विदेशी हैं, है ना, दोनों ही लिख सकते हैं। अब जैसे यहाँ पे देखो जॉन किट्स, जॉन डॉन, तो इन दोनों का ही तो हम लोग को पढ़ना भी है, वॉल्टर डिला मेयर भी हम लोग को पढ़ना ही है, तो तीन राइटर तो मैंने आपको किताब से ही दिया है, और एक जॉन मिल्टन और विलियम वर्ड्सवर्थ, ये पांचों अपने ज़माने के बहुत ही फेमस रह चुके हैं। अभी सिर्फ पांच ही नहीं है इस दुनिया में, यही सिर्फ पांच राइटर थोड़े हैं, पांच पोएट थोड़े ही हैं, काफ़ी सारे हैं, लेकिन हमें लिखना है सिर्फ पांच। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि आप अपने किताब रैम्बो से भी लिख सकते हैं पांच पोएट का नाम, आपको उसमें इंडियन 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 पोएट भी मिल जाएंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं English नॉवेलिस्ट के बारे में। English नॉवेलिस्ट, अभी आप कहिएगा कि अभी तो आपने ऊपर बताया English नॉवेलिस्ट के बारे में, सो मैं ये आपको बता दूं कि ऊपर इंडियन English नॉवेलिस्ट के बारे में बताना था, भारतीय। यहाँ मैं सिर्फ English नॉवेलिस्ट के बारे में बताऊंगा पूरे दुनिया से। तो पहले है रिचर्डसन, जिन्हें फादर ऑफ मॉडर्न नॉवेल कहा जाता है, है ना, ये फादर ऑफ मॉडर्न नॉवेल है। ये थोड़ा आपको एम जैसा लग रहा हो, ये एम नहीं है, एन है, आप ऐसा लिखेगा एन, ठीक है। तो रिचर्डसन कौन थे? फादर ऑफ मॉडर्न नॉवेल थे। अगर आपसे एग्जाम पूछा है कि who is the father of modern novel, तो आपके मुंह से नाम निकलना चाहिए किसका? रिचर्डसन का, ठीक है। अब देखते हैं रुडियार्ड किपलिंग, उसके बाद है D H Lawrence, Joseph Conrad, Sir Walter Scott. तो ये सारे हैं जो English के काफ़ी फेमस नॉवेलिस्ट, नॉवेलिस्ट लोग हैं, इन्होंने बहुत ज़्यादा नॉवेल लिखा है। आगे बढ़ते हैं और ये है इंडियन English पोएट्स के बारे में, यानी इसमें भारतीय English पोएट्स के बारे में देखना है कि कौन से ऐसे भारतीय पोएट्स हैं जो English में English में पोएम लिखा करते हैं। तो पहले हैं पहले कौन है? काशी प्रसाद घोष, ठीक है, काशी प्रसाद घोष पहले राइटर हैं। इन्होंने क्या लिखा है? बहुत कुछ लिखा होगा इन्होंने। तो काशी प्रसाद घोष, उसके बाद है टोरू दत्त, मनमोहन घोष, केकी एन दारूवाला, ये आप हम लोगों को बुक में पढ़ना है। कमला दास के भी बारे में हम लोग को पढ़ना है अपनी ही बुक में। सरोजिनी नायडू के बारे में हम लोग को पढ़ना नहीं है, लेकिन सरोजिनी नायडू फीमेल राइटर हैं, बहुत अच्छी राइटर थे, जिन्हों, जिन्हें हमें नाइटिंगेल ऑफ इंडिया कहते हैं, जिन्हें हम, यानी कि भारत कोकिला। रविंद्रनाथ टैगोर, सबके, सब लोग जानते ही होंगे इनको रविंद्रनाथ टैगोर के बारे में। तो ये है पाँच से ज़्यादा मैंने यहाँ पे लिख दिया है इंडियन English पोइट्स के बारे में। तो एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछेगा कि write five Indian English novelist, write five name of English dramatist, write five name of English poets, है ना, इस टाइप से पूछेगा। अगर आपको फीमेल पूछता है कि फाइव फीमेल राइटर्स का नाम बताइए, तो फाइव फीमेल राइटर्स का नाम बताइएगा। इंडिया में अगर पूछे तो एक नयनतारा सहगल हो जाएंगी, और भी नीचे मैंने बताया जैसे कमला दास, सरोजिनी नायडू, ठीक है, कमला दास है, सर, सरोजिनी नायडू हैं, काफ़ी सारे ऐसे आपको बुक में भी मिल जाएंगे लिखने को और पढ़ने को, ठीक है। तो ये पाँच, पाँच नाम मैंने आपको बता दिए। अब आपको बस अच्छे से याद करना, जो क्वेश्चन पूछे तो आप उसमें कंफ्यूज मत होइएगा कि वहाँ पे जब क्वेश्चन पूछेगा तो साफ-साफ बोल देगा कि आपको इंडियन लिखना है या फॉरेनर लिखना है, है ना। इंडियन लिखना होगा तो इंडियन साफ-साफ बोल देगा कि आपको इंडियन ही लिखने हैं, और बस अगर लिख दिया इंडियन नहीं लिखा और बोलेगा कि राइट English नॉवलिस्ट, तो पांच English का नॉवलिस्ट कहीं से भी लिख देंगे, इंडियन लिखे चाहे फॉरेनर लिखे उससे कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर स्पेशली इंडियन बोला है तो आपको English, इंडियन ही लिखना पड़ेगा। सो ये वीडियो काफ़ी छोटी बनी है क्योंकि इसमें सिर्फ हम लोग को नाम के ही बारे में पढ़ना था, तो इसमें कुछ ज़्यादा रॉकेट साइंस है नहीं, मैंने आपको बता दिया। इसका मैं तो, मैंने तो सोचा था सिर्फ इसका पीडीएफ ही भेज दूँ, लेकिन मैंने सोचा इसको समझा के अच्छे से आपको मैं वीडियो बना के दे दूँ, ठीक है। तो आशा करता हूँ कि आपको वीडियो समझ में आया होगा। और ये story of English का लास्ट वीडियो था। अब इसके बाद अपने वो उस बुक में से, रेनबो में से जो बाकी छूटे हुए चैप्टर्स हैं उसको हम लोग कवर करेंगे, ठीक है। So thank you.